हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि थर्ड DECEMBER को निफ्टी का मूव कैसा रहा और उसके बेसिस पे 6 DECEMBER को निफ्टी कैसा मूव दिखा सकता है वो यहाँ पे हम फाइंड करने की कोशिश करेंगे। और साथ ही साथ 6 DECEMBER यानी मंडे को आपको इंट्राडे ट्रेड कौन सा लेना निफ्टी में, उसके ऊपर भी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। और साथ ही साथ मंडे को क्या निफ्टी 17,000 के लेवल को टच करने जा रहा है या फिर ये वापस से 17,500 के लेवल को टच करने जा रहा है, तो इसका आंसर आपको इस वीडियो में मिलेगा, तो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारा Telegram channel equity2commodity join नहीं किया है, ये टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर ले, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और यहाँ पे आपको निफ्टी का ट्रेडिंग कॉल्स डेली मिलता रहेगा, जो कि काफ़ी हद तक एक्यूरेट होता है। तो यहाँ पे हमने एग्रेसिव बायर्स के लिए बोला था कि यहाँ पे आपको बाय ऑन डिप्स करना है निफ्टी में। टारगेट प्राइस होगा आपका 17,450 और 17,500 का। ये दोनों टारगेट आज हिट होता हुआ दिखा है और स्टॉप लॉस काफ़ी नीचे था 17,275 का। और मैंने बोल भी दिया था कि 17,500 के लेवल पे आपको प्रॉफिट बुक कर लेना, लॉन्ग पोजीशन से एग्जिट कर लेना है। और साथ ही साथ हमने एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए सेल कॉल भी दिया था 17,600 के स्टॉप लॉस के साथ। टारगेट प्राइस था 17,350, 17,300, 250 और 200। तो आज बाय और सेल कॉल दोनों का टारगेट हिट होता हुआ दिखा है एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए जो कॉल दिया था वो। तो इस तरह का अगर आपको रेगुलर कॉल चाहिए निफ्टी में, वो भी बिल्कुल फ्री, तो आप हमारा Telegram channel equity2commodity join कर ले, जिसका लिंक आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हम मार्केट ओवरव्यू के ऊपर बात करते हैं। तो मार्केट का सेंटिमेंट नेगेटिव साइड की तरफ बना हुआ, ग्लोबल मार्केट सेंटिमेंट न्यूट्रल रखा है, एफ आई सेंटिमेंट न्यूट्रल रखा है, डी आई सेंटिमेंट पॉजिटिव है। तो यहाँ पे आपका एक पॉजिटिव, एक निगेटिव और दो न्यूट्रल है, यानी ओवरऑल संकेत न्यूट्रल साइड की तरफ ही दिख रहा है, ना ही उतना ज़्यादा निगेटिव है और ना ही उतना ज़्यादा पॉजिटिव है। वहीं अगर हम पीसीआर लेवल की बात कर लें तो निफ्टी का पीसीआर लेवल देख सकते हैं, जो कि कल आपका ओवरबॉट जोन में आ गया था, अब आपका एक्सट्रीमली ओवरसोल्ड जोन में आ चुका है। मतलब पीसीआर लेवल बता रहा है कि निफ्टी में वापस से हमें फ्रेश बाइंग देखने को मिल सकता है करंट लेवल से, और निफ्टी आपका वापस से ऊपर जाता हुआ दिख सकता है। यहाँ पे अगर हम वीआईएक्स की बात करें तो वीआईएक्स आज आपका 2% ऊपर आया है 18.46 के लेवल पे। मतलब दिखा रहा है कि मंडे को भी मार्केट में थोड़ा बहुत वॉलेटिलिटी हमें जरूर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे अब हम निफ्टी के टेक्निकल चार्ट पे आते हैं और सबसे पहले हम निफ्टी के डेली चार्ट को देखेंगे, फिर हम इसके 5 मिनट्स के चार्ट पे आएंगे और उसके बेसिस पे आपको इंट्राडे ट्रेड कौन सा लेना 6 DECEMBER के लिए वो भी मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले कोरोना वायरस का जो न्यू वेरिएंट आया था ओमिक्रॉन, उसके कारण जो गैप डाउन दिया था, उस गैप डाउन को ये यू शेप रिकवरी दिखाते हुए फुलफिल कर दिया था सेकेंड DECEMBER को, और आज थर्ड DECEMBER को भी उसको कंटिन्यू करते हुए 17,500 के लेवल के करीब गया था निफ्टी। और इस लेवल को ब्रेक होता हुआ हम OPTION CHAIN में भी नहीं देख रहे थे और टेक्निकल चार्ट पे भी हमें यही लेवल तक निफ्टी जाता हुआ दिख रहा था। और लेवल को रिस्पेक्ट करते हुए निफ्टी यहीं से रिवर्सल लिया है और क्लोजिंग ये आपका 17,200 के करीब दिया है। यानी सेकेंड DECEMBER को जितना अपसाइड मूव दिखाया था same amount of downside move हमें आज यानी थर्ड DECEMBER को देखने को मिल गया है। तो यहाँ पे हमें फ्रेश बाइंग देखने को मिल सकता है और फ्रेश बाइंग हुआ तो वापस से निफ्टी आपका 17,300 और 17,400 के लेवल तक जाता हुआ दिख सकता है। वहीं अगर ये लेवल ब्रेक हुआ तो आपको वापस से निफ्टी 17,000 के करीब जाता हुआ दिख सकता है। वहीं अगर हम इसके 5 मिनट्स के चार्ट पे आते हैं और चार्ट को अगर हम थोड़ा सा एडजस्ट करें तो कल यहाँ पे हमें इस तरह का अपसाइड चैनल का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा था और आज यहाँ पे हमें इस तरह का डाउनफॉल चैनल का फॉर्मेशन देखने को मिला था। तो मैंने आपको कुछ दिन पहले बताया था कि अगर निफ्टी में या BANK NIFTY दोनों में इस तरह का अपसाइड मूव देखने को मिलता है तो यहाँ पे आप कॉल ऑप्शंस बाई करना प्रेफर करें। अगर आपको यहाँ पे इस तरह का डाउनफॉल मूव देखने को मिलता है तो यहाँ पे आप पुट ऑप्शंस बाई करना प्रेफर करें। आज के निफ्टी के मूव को देखें तो यहाँ पे सेम इस तरह का हमें मूव देखने को मिल रहा निफ्टी में इस तरह का। यहाँ पे जो भी लोग पीई बाई किए होंगे फर्स्ट थर्टी मिनट्स को छोड़ के, उनका आज अच्छा खासा पैसा बना होगा। और मैंने अपने TELEGRAM चैनल में बताया भी था कि आप ये लेवल ब्रेक होने के बाद निफ्टी में सेलिंग कर सकते हैं। वो क्यों कर सकते हैं वो मैं आपको तरीके बताने जा रहा हूँ, इसको आपको काफ़ी ध्यान से समझना है। फाइव मिनट्स के चार्ट में आपको ट्वेल्व कैंडल काउंट कर लेना है, यानी सिक्सटी मिनट आपको वेट कर लेना है, नाइन फिफ्टीन से लेके टेन फिफ्टीन वहाँ तक रुक लीजिए। उसके बाद जो हाईएस्ट पॉइंट बना है उसको आप नोट कर लीजिए, जो लोएस्ट पॉइंट बना है उसको आप नोट कर लीजिए। अगर उसके बाद ये लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके नीचे आता है तो फिर यहाँ पे आपको सेल साइड की तरफ जाना प्रेफर करना है, और अगर ये हाईएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके ऊपर निकलता है तो बाई साइड की तरफ जाना प्रेफर करना है। और ये लेवल आपका बन रहा था आज 17,350 के करीब। तो जैसे ये लेवल ब्रेक हुआ तो यहाँ पे आप सेल साइड की तरफ जा सकते हैं, तो आपको अच्छा खासा एटलीस्ट हंड्रेड पॉइंट्स का प्रॉफिट यहाँ पे जरूर मिल जाता। और अगर आपने आज पुट ऑप्शंस बाई किया होगा इस लेवल करीब तो वो आपको फिफ्टी टू हंड्रेड परसेंट का रिटर्न जरूर दे देता है। तो इसको आप नोट करके रख सकते हैं। फर्स्ट आवर का हाईएस्ट और लोएस्ट पॉइंट नोट करके वो ब्रेक हुआ तो आप सेल साइड की तरफ और बाई साइड की तरफ जा सकते हैं। स्पेशली जब वी एक्स ऊपर है इस टाइम पे ये बहुत ही हद तक एक्यूरेट साबित होता है। तो अब आपको ट्रेड कौन सा लेना है 6 DECEMBER के लिए, उसके ऊपर बात कर लेते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे आपको 17,200 का लेवल जिसके करीब निफ्टी क्लोजिंग दिया इसको नोट कर लेना। अगर निफ्टी इस लेवल को होल्ड करता है फर्स्ट 15 टू 30 मिनट तो फिर वापस से हम निफ्टी को 17,300 और एटलीस्ट 17,400 के लेवल तक जाता हुआ देख सकते हैं। तो ये लेवल होल्ड होता है तो आप 17,300 और 400 के लेवल के लिए फ्यूचर्स में जा सकते हैं। तो इसके ऊपर अगर निफ्टी निकलता है तो यहाँ पे आप एक कॉल ऑप्शंस बाइंग कर सकते हैं, यहाँ पे कॉल ऑप्शंस बाई करना बनता है। दूसरा कॉल ऑप्शंस आप बाइंग कर सकते हैं 17,000 के लेवल के करीब अगर निफ्टी मिलता है तो यहाँ पे एक कॉल ऑप्शंस बाइंग कर सकते हैं 6900 का स्टॉप लॉस रख, और इसके बेसिस पे फ्यूचर्स में आप इजीली ट्रेड ले सकते हैं। ऑप्शंस में क्या ट्रेड लेना वो अभी मैं जस्ट आपको बताने जा रहा हूँ। उससे पहले अगर निफ्टी 17,200 के लेवल को ब्रेक नहीं कर पाता है, इसके नीचे आ जाता है, तो यहाँ पे एक पुट ऑप्शंस बाई करना बनता है और उसके बाद आप मार्केट का मूव इस तरह का देख सकते हैं, इस पर भी आपको ध्यान देना पड़ेगा। यहाँ पे एक पुट ऑप्शंस बाइंग करना बनता है, दूसरा पुट ऑप्शंस बाइंग करना बनता है जब मार्केट 17,500 करीब आ जाए, जैसे आज हमें देखने को मिला था। यहाँ पे भी आप एक पुट ऑप्शंस बाई कर सकते हैं, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवरेबल होगा। तीसरा एक जगह और आप पुट ऑप्शंस बाई कर सकते हैं जब मार्केट 17,000 के लेवल को ब्रेक करके नीचे आ जाए, यहाँ पे भी एक पुट ऑप्शंस बाइंग किया जा सकता है। अब आपको ऑप्शंस में ट्रेड कौन सा लेना है इसके बेसिस पे चलिए वो हम देखते हैं। अगर आपका एग्जिस्टिंग लॉन्ग पोजीशंस है तो यहाँ पे आप 17,100 के स्टॉप के साथ उसको होल्ड कर सकते हैं। अगर आपका एग्जिस्टिंग शॉर्ट पोजीशंस है तो यहाँ पे आप 17,525, अगर आपको ये ज़्यादा लग रहा है तो 17,325 का स्टॉप लॉस रख सकते हैं। तो 6 दिसंबर को आपको इंट्राडे ट्रेड कौन सा लेना ऑप्शंस में वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अगर निफ्टी 17,200 के ऊपर सस्टेन होता है तो यहाँ पे आप 17,300 कॉल ऑप्शंस में बाइंग कर सकते हैं, 90 टू 100 करीब स्टॉप लॉस 60 का रख सकते हैं। पहला टारगेट प्राइस होगा 150, दूसरा 175 और तीसरा 200। अगर निफ्टी 17,200 के लेवल को सस्टेन नहीं करता, उसके नीचे आ जाता है, तो आप 17,000 के पुट ऑप्शंस में बाइंग कर सकते हैं, 60 टू 80 के करीब स्टॉप लॉस 30 का रख सकते हैं। टारगेट प्राइस होगा पहला 150, दूसरा 175 और तीसरा 200 का। तो यहाँ पे अब हम निफ्टी के OPTION CHAIN को देखते हैं। तो निफ्टी आज एक परसेंट ज़्यादा का डाउनफॉल मूव दिखाया है और यहाँ पे सबसे इंटरेस्टिंग सी बात है कि 17,500 के लेवल पे सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है, जो कि पहले भी हमें देखने को मिल रहा था और मैंने आपको बताया हुआ था कि ये लेवल ब्रेक होने के चांसेस बहुत कम है। और निफ्टी इस लेवल को रिस्पेक्ट करते हुए इसके करीब आया और यहाँ से वापस से नीचे लौट गया है और आज भी सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट हमें यहीं पे देखने को मिल रहा है। लेकिन यहाँ से जो नीचे लौटा है, एक और इंटरेस्टिंग सा डेवलपमेंट किया है ये 17,400 के लेवल पे 40 लाख के करीब फ्रेश ओपन इंटरेस्ट का डेवलपमेंट हुआ है और ये लेवल भी अब आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। तो एक फ्रेश रेजिस्टेंस लेवल डेवलप हुआ है 17,400 के लेवल पे और 17,500 के लेवल पे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल पहले से बना ही हुआ था। नीचे की तरफ अगर आप देखें तो 17,000 का लेवल पे सबसे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है और ये लेवल आपका अच्छा खासा सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है। इसके नीचे जाना निफ्टी के लिए बहुत मुश्किल दिख रहा है। और जिस लेवल करीब निफ्टी क्लोजिंग दिया 17,200 के लेवल पे, यहाँ पे भी लगभग जितना 17,000 पे ओपन इंटरेस्ट है उतना ही ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे भी दिख रहा है। तो इस लेवल के नीचे भी टिक पाना निफ्टी के लिए बहुत मुश्किल है और इसके नीचे अगर टिका निफ्टी तो ये आपका 17,000 के करीब जाता हुआ दिख सकता है। यहाँ पे अगर हम ग्लोबल मार्केट को देखें तो US market last trading session positive में था, आज कैसा रहता है उसके ऊपर आपको ध्यान देना पड़ेगा और यूरोपियन मार्केट कंप्लीटली आपको ग्रीन कलर में ही दिखेगा। उसके बाद और हम ड्रैग करके नीचे आते हैं तो एशियन मार्केट से हमें स्लाइटली पॉजिटिव और निगेटिव हिंट मिलता हुआ दिख रहा है। तो ओवरऑल जो ग्लोबल सेंटीमेंट है वो स्लाइटली पॉजिटिव है, लेकिन फिर भी यहाँ पे हम कॉशियस अप्रोच रखते हुए ग्लोबल सेंटीमेंट को हम न्यूट्रल कैटेगरी में ही डाल रहे हैं। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा nifty analysis वाला वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें, क्योंकि इससे हमें इंकरेजमेंट मिलता है और इस तरह का वीडियो बनाने में मेहनत बहुत ज़्यादा लगता है, तो इसलिए इसको अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर जरूर करें ताकि उनको भी इससे बेनिफिट मिल सके। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबाना ना भूलें। So that's all friends, thanks for watching.